दोस्तों, अगर आप cgvyapam के मंडी निरीक्षक, उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। जैसा कि पता होगा आपको कि छत्तीसगढ़ में अभी कोरोना के केस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जिस कारण से आपको पता है कि राजधानी रायपुर में जो 10 दिन का कड़ा लॉकडाउन लगा दिया गया है, ठीक है। तो इसी प्रकार सभी ज़िलों में अब लॉकडाउन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो।
तो क्या जिस प्रकार से सारे ज़िलों में लॉकडाउन की प्रक्रिया लगाई जा रही है, तो इस कारण से आपका पेपर क्या अभी पोस्टपोन हो सकता है? तो इसी पे दोस्तों चलिए चर्चा करते हैं थोड़ी सी कि क्या लॉकडाउन के कारण आपका पेपर जो है प्रभावित होगा कि या नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
पहले आपको मैं बता दूं कि जो राजधानी में जो ये टोटल लॉकडाउन किया गया है, ये दस दिन का लॉकडाउन किया गया है, जो कि नौ तारीख के बाद से शुरू हो जाएगा आपका। नौ तारीख, नौ अप्रैल शाम से आपका जो है उन्नीस तारीख तक ये जो है आपका लॉकडाउन रहेगा। इस प्रकार दस दस दिन का लॉकडाउन जो रखा गया है। तो इस बीच में तो यदि परीक्षा जो भी होंगी तो वो आयोजित नहीं कराई जाएंगी अभी, लेकिन आपका जो परीक्षा है वो तो इसके बाद रखा गया है, ठीक है। तो देखिए, आपका एग्ज़ाम यदि मैं कहूँ तो इस लॉकडाउन तिथि के बाद में है आपका Exam Date, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि परीक्षा में अभी तो कुछ नहीं कह सकते हैं कि आपका पेपर पोस्टपोन होगा या नहीं होगा, ठीक है। यदि बात करें तो दस दिन के लॉकडाउन के बाद मुझे तो लगता नहीं है कि पुनः लॉकडाउन लगाया जाएगा, ठीक है। तो अगर दोबारा से लॉकडाउन नहीं लगाया जाता है तो संभावित तौर पर है जो आपकी परीक्षाएं वो जो दिए गए समय पर ही होगी, ठीक है। पहले यहाँ पर कहा गया था कि जिन विद्यार्थियों की परीक्षाएं यदि हो रही है जैसे दसवीं बारहवीं की, तो उनको छूट दी जाएगी जाने आने के लिए। लेकिन अभी आपको पता होगा कि आज डेट पे ही जो है इनकी जो है परीक्षा को रद्द कर दिया गया है, दसवीं की परीक्षा को, ठीक है। तो यानी कि अब विद्यार्थियों को भी बाहर निकलने के लिए छूट नहीं मिलेगी, ठीक है। लेकिन अब अब कोशिश ये है कि लगता नहीं है कि दोबारा से जो है उन्नीस तारीख के बाद से फिर से लॉकडाउन लगाया जाएगा। तो इस केस में आपका जो है परीक्षा जो है पोस्टपोन नहीं होगा। तो इसीलिए आप क्या, आप अपनी जो तैयारी को जारी रखिए, क्योंकि जो है एग्ज़ाम दिए गए समय पर भी होने के फुल चांसेस है। तो आप सोच कर मत चलिए कि एग्ज़ाम और डेट बढ़ जाएगी और तैयारी के लिए समय मिलेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, क्योंकि जो भी अभी पॉसिबिलिटी है वो है कि आपके दिए गए समय पर भी होगी। इसके अलावा कुछ अपडेट होगी तो आपको ज़रूर सूचना मिल जाएगी। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।